वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका काशीपुर जंक्शन से बहुत बहुत स्वागत है। काशीपुर हमारे उत्तराखंड में है और आज के वीडियो में हम नज़र डालेंगे लालकुआं जंक्शन से काशीपुर जंक्शन तक ये जो अट्ठावन किलोमीटर का हमारा रेलखंड है, 58 किलोमीटर्स इसकी लेंथ है, इज्जत नगर डिवीज़न में आता है, एन ई आर जोन में। यहाँ पर जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य होने हैं लालकुआं से काशीपुर के बीच में, इसमें काशीपुर जंक्शन पर क्या कुछ ताज़ा स्थिति है तो सामने आप देख सकते हैं दो नंबर और तीन नंबर का प्लेटफॉर्म है। ये पैदल पुल के ऊपर से हमने व्यू लिया है और सामने इधर मुरादाबाद की दिशा हो जाएगी, लालकुआं की दिशा। इधर आप देख सकते हैं किस प्रकार से अभी सुरक्षा जाली भी नहीं लगी है, ना कहीं पर फाउंडेशन खुदती हुई नज़र आ रही है। अभी ये स्टेशन यहाँ पर जो जंक्शन है हमारा, जो प्लेटफॉर्म्स हैं, तो यहाँ पर रेल इलेक्ट्रिफिकेशन से संबंधित कोई भी कार्य अभी फ़िलहाल होता नज़र नहीं आ रहा है। साइड में यहाँ पर गुड्स साइडिंग है। तीन नंबर प्लेटफॉर्म पर डेमू ट्रेन खड़ी हुई है जो कि लालकुआं जंक्शन से आई है, काशीपुर जंक्शन, और उसके ठीक बगल में मालगाड़ियों के लिए यहाँ पर लदान जो होता है या जो सामान हमारा अनलोडिंग होती है उसकी गुड्स साइडिंग है। सामने आप देख सकते हैं ट्रक्स और पीले रंग के जो त्रिपाल हैं आपको काफ़ी सारे यहाँ पर दिख रहे होंगे। गुड्स साइडिंग काफ़ी लंबी है यहाँ पर काशीपुर की। और यहाँ पर अभी रेल इलेक्ट्रिफिकेशन से संबंधित जो कार्य है वो कुछ अभी शुरुआत नहीं हुई है। तीन प्लेटफॉर्म्स हैं यहाँ पर काशीपुर जंक्शन में, जिसका कोड है के पी वी। और बाजपुर यहाँ से तकरीबन बीस किलोमीटर है, रामनगर यहाँ से पड़ता है सत्ताईस किलोमीटर। और अभी इस सेक्शन पर जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य है वो प्रारंभिक स्टेज पर भी यहाँ नहीं नज़र आ रहा है। सामने ये माल गोदाम साइड है जहाँ पर छोटा सा बिल्डिंग देख रहे हैं दूर पर बनी हुई है। प्लेटफॉर्म नंबर एक के आगे ये दो और तीन नंबर का प्लेटफॉर्म है। तीन नंबर पर डेमू ट्रेन खड़ी हुई है। इधर लाल कुआं की दिशा है मुरादाबाद की, ये जंक्शन पॉइंट है मुरादाबाद की लाइन का। अलीगंज होते हुए मुरादाबाद ट्रेन चली जाती है और आउटर से लेफ्ट पर ट्रैक कट जाता है बाजपुर गुलर भोज होते हुए, सिडकुल हॉल्ट होते हुए आप पहुंचते हैं फिर लालकुआं जंक्शन पर। तो यहाँ पर अब हम नीचे से भी आपको दिखा रहे हैं जो प्लेटफॉर्म का हाल है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी यहाँ पर कोई भी चीज़ फाउंडेशन की भी नज़र नहीं आ रही है, ना कहीं पर कोई ओ एच ई से रिलेटेड सामान डंप होता रखा हुआ नज़र आ रहा है। नंबर ऑफ़ ट्रैक्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, चार ट्रैक बीच में है, सामने पैदल पुल है।
और हम लोग अब धीमे धीमे सामने रामनगर की दिशा है, जिस दिशा में अभी हम बढ़ रहे हैं। और दूर पर आपको गुड साइडिंग है, जहाँ पर ट्रक्स सामान उतार रहे हैं या वहाँ से जो लोडिंग होती है, मालगाड़ी में जो भी सामान आता है। तो ये काशीपुर जंक्शन का ताज़ा सूरत हाल है आज का। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर अभी कुछ भी कार्य होता नज़र नहीं आ रहा है। लाल कुआं जंक्शन से काशीपुर जंक्शन तक कार्य होना है रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का। बीच बीच में फाउंडेशंस बनाई गई हैं अभी, उसका भी वीडियो और अपडेट हम आपको आगे देंगे अपनी चैनल पर कि लाल कुआं जंक्शन से काशीपुर जंक्शन के बीच में अभी कितना कार्य हुआ है। कुछ स्टेशंस पर जैसे बाजपुर है और रास्ते में जगह जगह अभी कुछ फाउंडेशंस बना ली गई हैं, कहीं पर पक्की फाउंडेशन तैयार हो गई हैं जिनको कवर कर दिया गया है। लेकिन अभी काशीपुर जंक्शन तक यहाँ पर अगर हम बात करें काशीपुर जंक्शन के प्लेटफॉर्म्स पर, तो अभी यहाँ पर कहीं भी आपको कोई फाउंडेशन बनती नज़र नहीं आ रही होगी। और इस सेक्शन पर भी सिडकुल हॉल्ट के पास जब आप लाल कुआं से आगे चलेंगे, बीच में फॉरेस्ट रेंज है नैनीताल की हमारे, तो वहाँ पर भी रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का मसला मुझे बांकेगंज मैलानी की तरह लटकता हुआ नज़र आ रहा है कि एनओसी मिलने में वहाँ पर भी निश्चित ही डिले होगा, देरी होगी, ये आप मान के चलिए इस प्रोजेक्ट में। और अभी प्राथमिकता है भोजीपुरा से लेकर के लाल कुआं और फिर काठगोदाम तक सेक्शन को चालू करने की। तो ये था छोटा सा अपडेट काशीपुर जंक्शन से।